नमस्ते दोस्तों, राजस्थान विश्वविद्यालय के बीए पार्ट एक हिंदी साहित्य के विद्यार्थियों का स्वागत। जैसा कि हम पढ़ चुके हैं कक्षा में भी और वीडियो में भी कि हिंदी साहित्य के तहत हमें आदिकाल और भक्तिकाल के प्रमुख कवियों का परिचय लेना है, उनकी कुछ कृतियों के बारे में अध्ययन करना है तथा उनकी जो प्रमुख पंक्तियाँ हैं उनके बारे में हमें जानकारी प्राप्त करनी है, भावार्थ करने हैं। <clears throat> आइए हम भक्तिकाल के प्रसिद्ध कवि गोस्वामी तुलसीदास के बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं। हम ये जानेंगे कि तुलसीदास जी का जीवन परिचय कैसा था और गोस्वामी तुलसीदास के काव्य की क्या विशेषताएं थी। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी उनके लिए लिखते हैं कि तुलसीदास कवि थे, भक्त थे, पंडित थे, सुधारक थे, लोकनायक थे और भविष्य के सृष्टा थे। इन रूपों में उनका कोई भी रूप किसी से घटकर नहीं है। यह किसी एक कठोर आलोचक की इससे बड़ी टिप्पणी किसी एक लेखक के लिए बड़ी मुश्किल से मिलती है। कवि, भक्त, पंडित, सुधारक, लोकनायक और भविष्य सृष्टा, और इनमें से कोई भी रूप किसी से घटकर नहीं, ये बहुत बड़ी बात है। कुछ स्मरणीय संकेत देख लें। जन्म चौदह सौ सत्तानवे ईस्वी में हुआ तुलसीदास का, मृत्यु सोलह सौ तेईस ईस्वी में हुई। राजापुर बांदा में जन्मे, अस्सी घाट काशी में अपना देह त्यागा, हुलसी और आत्माराम के पुत्र थे। रत्नावली पत्नी का नाम था। गुरु नरहरिदास बने। और जो उनकी विशेषताएं हैं सामान्य तौर पर वो ये हैं कि उन्होंने समन्वय, आदर्श समाज की कल्पना और नवरसों पर काव्य रचना इनकी मुख्य विशेषता है। हिंदी साहित्य के सबसे अच्छे कवि माने जाते हैं। सभी आलोचक इनके कवि रूप और भक्त रूप पर फिदा। इनकी जो भाषा थी वो अवधी और ब्रज, मुख्यतः अवधी और कोमल ब्रज भाषा का प्रयोग भी इन्होंने अच्छी तरह से किया। तुलसीदास जी का जीवन परिचय जब हम पढ़ते हैं तो जैसा कि हमने शॉर्ट नोट्स में देखा था अभी कि इनके <clears throat> बाबा बेनी माधवदास कृत एक गोसाई चरित है, इसमें इनका जन्म दुबे पूर्वा नामक गांव में बताया, लेकिन रघुबर दास तुलसी चरित के अनुसार तुलसी का जन्म राजापुर नामक गांव में पंडित परशुराम मिश्र की वंश परंपरा में मुरारी मिश्र के यहाँ हुआ। इनके बचपन का नाम था तुलाराम। इन दोनों चरितों में और सब विरोध होते हुए भी गोसाई के जन्म संवत के विषय में समानता है, पंद्रह सौ चौपन विक्रम संवत। बाबा बेनी माधवदास ने तो इनकी जन्मतिथि भी श्रावण शुक्ला सप्तमी दी है। शिवसिंह सरोज ने तुलसीदास जी का जन्म पंद्रह पंद्रह सौ तिरासी विक्रम के आसपास स्वीकार किया है। गोस्वामी जी का सरयू पारीण ब्राह्मण होना भी सर्वमान्य है। पंडित राम गुलाम के अनुमतानुसार गोस्वामी जी के पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी था। रहीम का यह दोहा इन नामों के प्रमाण में दिया जाता है। सुरतीय नरतीय नागतीय सब चाहती अस होए, गोद लिए हुलसी फिरे, हुलसी नाम आया है, तुलसी सो सुत होए। कुछ लोग एटा जिले में सोनो नामक स्थान को भी गोस्वामी जी का जन्म स्थान बताते हैं, परंतु तुलसी द्वारा रचित काव्य में अनेक ऐसे शब्दों का प्रयोग है जो अयोध्या और चित्रकूट के आसपास ही बोले जाते हैं। इससे राजापुर बांदा को ही हम तुलसीदास का जन्म स्थान माने, यह उचित प्रतीत होता है। तुलसीदास जी के विषय में यह जनश्रुति प्रसिद्ध है कि इनका जन्म अभुक्त मूल नक्षत्र में हुआ। इस कारण माता पिता ने इन्हें त्याग दिया। गोसाई चरित में लिखा है कि तुलसी जब उत्पन्न हुए तभी वो बात पांच साल के बालक के समान थे। मुख में पूरे दांत थे, जन्म होते ही रोए नहीं। पर अब ये सब जैसे उसको राक्षस समझ के त्याग दिया, पर ये सब चीज़ें तो हम मान सकते हैं कि हो सकता है कोई अनियमितता रही हो इनके। लेकिन जब इनकी शादी रत्नावली से हो गई तो यह तो इतिहास से प्रसिद्ध बात है कि एक बार इनकी पत्नी मायके चली गई तो ये नदी पार करके उससे जाकर मिले पड़ती बारिश में बिगड़े हुए मौसम के बावजूद। तो उसकी पत्नी को बड़ी लज्जा आई, ऐसा भी क्या मिलना, ऐसा भी मेरे में क्या मोह। तो उन्होंने कहा, लाज न आवत आपको दोरे आयु साथ, दिख दिख ऐसे प्रेम को कहा कहूँ मैं नाथ। अस्थि चर्ममय देह मम तासों ऐसी प्रीति, तैसी जो श्री राम मह होती न तो भव भीति। इतनी इतनी प्रीति मेरी इस देह में, इतनी प्रीति तो अगर आपकी श्री राम में होती तो फिर क्या चाहिए था? बस पत्नी की ये फटकार गोस्वामी जी के लिए वैराग्य का कारण बनी। विरक्त हुए, काशी चले गए, कुछ दिन काशी में रहे, फिर अयोध्या आ गए और उसके बाद उन्होंने संपूर्ण देशों तीर्थों की यात्रा की। अयोध्या लौटे। संवत 1631 में उन्होंने अपनी अनुभवशीलता, शास्त्र ज्ञान और राम कृपा के बल पर ऐसे दिव्य साहित्य का निर्माण किया जिसने मृत प्रायः हिंदू जाति में नवजीवन का संचार किया। इसके बाद ये अधिकतर काशी में रहे। यहाँ अनेक साधु संत और विद्वान इनसे मिलने आते थे। अपने जीवन काल में ही तुलसीदास अपनी भक्ति और ज्ञान के लिए सारे देश में प्रसिद्ध हो चुके थे। अनेक साधु संत और विद्वान उनके दर्शन करने आया करते थे। गोस्वामी जी की मृत्यु के विषय में प्रसिद्ध है कि काशी में जब महामारी फैली तब वे विसूचिका के शिकार हो गए। महावीर जी की प्रार्थना करने पर एक बार ठीक भी हो गए, किंतु विसूचिका के जर्जर शरीर, विसूचिका से जर्जर शरीर अधिक दिन तक टिक नहीं पाया और संवत 1680 विक्रम में ये परलोकवासी हो गए। तुलसीदास जी की मृत्यु के विषय में यह दोहा प्रसिद्ध है। संवत सोलह सौ अस्सी असी गंग के तीर, श्रावण कृष्णा तीज शनि, तुलसी तजो शरीर। तुलसीदास जी की जो कृतियां हैं उनके सैंतीस कृतियां बताई जाती है, लेकिन जो बारह कृतियां प्रामाणिक मानी जाती हैं वो इस प्रकार हैं। रामचरितमानस, दोहावली, कवितावली, बरवे रामायण, कुंडलिया रामायण, गीतावली, जानकी मंगल, पार्वती मंगल, रामलला नहचू, वैराग्य संदीपनी, रामाज्ञा प्रश्नावली और विनय पत्रिका। <clears throat> संक्षेप में हम तुलसीदास जी की काव्यगत विशेषताएं भी देख लेते हैं। दो प्रकार में देखेंगे, भावगत और शैलीगत या कला पक्ष, भाव पक्ष और कला पक्ष। भाव पक्ष में पहले इनकी जो भावना थी वो मुख्यतः भक्ति भावना थी। ईश्वर को इन्होंने निराकार ब्रह्म बताते हुए भी सगुण अवतार लेना प्रमाणित किया। जेहि हति भावही देह बुद्धि, जाई धरही मुनि ध्यान, सोई दशरथ सुत भगत हित कौशल पति भगवान। दशरथ पुत्र और कौशल्या के पुत्र, बस भगवान वही इनके आराध्य रहे हैं। मांगत तुलसीदास कर झोरे, बसही राम सिय मानस मोरे। राम और सीता मेरे हृदय में बसें, बस ये चाहते हैं वो। उनकी जो भक्ति भावना है वो विनय और दीनता के योग से, योग पर टिकी हुई है। वो लिखते हैं, मैं हरि पतित पावन सुने, मैं पतित तुम पतित पावन दो बानक बने, दास तुलसी शरण आयो राखिए अपने। बस शरणागति और बिना किसी आडंबर की भक्ति, विधि विधान की जरूरत नहीं है। सूधे मन सूधे वचन सूधी सब कर तूती, तुलसी सूधी सकल विधि रघुबर प्रेम प्रसूति। <clears throat> तुलसी के जो राम हैं वो परब्रह्म हैं, अनादि पुरुष हैं। सीता मूल प्रकृति है, आनंद स्वरूप होते हुए भी वे मायाधीश और सगुण ब्रह्म भी हैं। राम की माया ही उसके संकेत मात्र से सृष्टि का निर्माण और संहार करती है। तुलसी की दूसरी विशेषता में दिखती है प्रेम की अनन्यता। एक भरोसो एक बल एक आस विश्वास, एक राम घनश्याम हित चातक तुलसीदास। तुलसी ने महान आदर्शों की स्थापना की है। राम उनके लिए पिता, पुत्र, भाई, गुरु, शिष्य, पति, पत्नी, राजा, प्रजा सभी के उन्होंने आदर्श रूप प्रस्तुत किए हैं। अनुभूति की गंभीरता उनके वर्णनों में बहुत पैनी मिलती है। जीवन का कोई व्यापार ऐसा नहीं जो उनके अनुभव की पैनी दृष्टि से बच पाया हो। ज्ञान, भक्ति और कर्म में समन्वय उनकी जीवन की सबसे बड़ी आराधना है। समन्वय की भावना <clears throat> इतनी ज़्यादा है कि उन्हें समन्वय का दूत कहा जाता है। अब हम बात करते हैं रस निरूपण की। राम ऐसा रस है जो सब जगह व्यक्त हुआ है। शांत रस के रूप में राम रस ही व्यक्त हुआ है। कहीं अश्लीलता नहीं तुलसी के वर्णन में, सर्वत्र मर्यादा का मर्यादा का पालन हुआ है। और तुलसी ने अपने उच्च आदर्शों की स्थापना सहित समाज को एक उत्कृष्ट ग्रंथ सौंपे हैं। <clears throat> भाषा की बात करें तो ब्रज और अवधि दोनों पर समान अधिकार था। जैसे विनय पत्रिका, कवितावली अगर ब्रज भाषा में है तो अवधि भाषा का ग्रंथ रामचरितमानस जन जन में आज भी लोकप्रिय है। कुछ विदेशी और देशी शब्द भी, चूँकि वो देशी कवि थे तो देश की शब्द मिल ही जाते हैं, और विदेशी संस्कृति के प्रभाव में भारत उस समय था तो भारत भारत का यह विदेशी सांस्कृतिक प्रभाव कुछ विदेशी शब्दों को भी, गरीब नवाज आदि शब्दों को ले आता था। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं।
<clears throat> तुलसीदास छंदशास्त्र के भी पारंगत विद्वान थे। उन्होंने विभिन्न छंदों में काव्य की रचना की है। दोहा, चौपाई, सोरठा, हरिगीतिका, बरवे, कवित्त, सवैया, इन सभी में इन्होंने सुंदरता युक्त लिखा है। तुलसी ने काव्य की सभी शैलियों में लिखा है। दोहा, चौपाई की कड़वबद्धता से प्रबंध प्रबंधात्मक शैली में भी लिखा। तो बरवे रामायण में रहीम की बरवे पद्धति की कथात्मक शैली को अपनाया। विनय पत्रिका में सूरदास और विद्यापति की मुक्तक गीति शैली को अपनाया। तो दोहावली में कबीर की साखी रूप की उन्होंने शैली प्रयुक्त की। अलंकारों के प्रयोग की बात करें तो तुलसी अनुप्रास, यमक, वक्रोक्ति, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, दृष्टांत, अतिशयोक्ति, विभावना, विशेषोक्ति, यानी कि कोई अलंकार ऐसा नहीं जिसका इन्होंने प्रयोग नहीं किया हो। इस प्रकार हम देखते हैं कि भाव, भाषा, शैली, छंद, अलंकार, इन सभी दृष्टियों से महाकवि तुलसीदास एक सफल और सिद्धहस्त कवि हैं। विश्व प्रसिद्ध कवियों में तुलसीदास सम्मानजनक स्थान रखते हैं। डॉक्टर सुधीर दीक्षित कहते हैं कि तुलसीदास के महाकाव्य रामचरितमानस के संपूर्ण भाव को सुधीर दीक्षित द्वारा कहानियों के रूप में लिखा गया है। यह इनकी एक कहानी के रूप में वर्णन आया है। तो हमने देखा कि तुलसीदास एक ऐसे कवि हैं जो न केवल विश्व प्रसिद्ध हैं, बल्कि पूरे भारत में भी उन हिंदी साहित्य में भी उनका सानी कोई दूसरा हमें कवि उस जोड़ का कवि नहीं मिलता। धन्यवाद।